चली चाप अब्धा माका में आज हमारे साथ हैं टीवी स्टार विंध्या तिवारी जिन्होंने एक्स्क्लूजवली जूम के साफ किया अपना बर्थरे सेलेब्रेट वो भी एकदम अलगी अंदाज में जी हाँ विंध्या ने अपने इस बर्थरे पर किया अपना फोटो शूट वो भी एकदम गौजिस लुक में देखे मैंने सुचा कि हर बार कुछ अलग करना चाहिए अपने बर्थरे पर और इस बार पचीस साल मेरे कम्टीट हो रहा है यह मेरा 26 साल है और मुझे असा लगा कि पचीस साल अपनी जिन्दगी के मैं डिकेट करना चाहूँगी खुद अपने आपको क्योंकि मैं इक्नी स्ट्रॉंग कॉंफिडेंट इंडिपेंडेंट बन पाई हूँ और इस बात का मुझे बहुत फक्र है और मैंने सुचा कि क्यों नहीं रादा दान वेस्टिंग मनी वाइन ओडाना ही है तो क्यों नहीं अपने आप पर अच्छा पोटो शूट करो जूम से है सारे लोग बहुत यंग है बहुत लएशीus है सारा बुटन करेधि मैं तो शूट कर रही थी और मेरा सारा बुटन धरमिस्टा ने अठाया तो धरमिस्टा तो मैं तो धरमिस्टा दीन sorry how is the whole feel of it? She is a natural poser she doesnt need actually any poses or any references so the shoot has been going amazingly well untill now Makeup man who has done an amazing job as you can see तो अगर आपको पता है कि इन्स्टराब मेरे जो भी स्टोरीज है तो वो यह है यह सारे इंस्टराम स्टोरीज मेरी डालता है सो सुरेश, तेल मी कैसा लग रहा है और आज अपने जो लुक दिया है उसमें क्या चीज़ खास की मेरे लिए मैंने दो है वाँ अगर मेरे बाल बनाती है मेरे चेहरे के हिसाब से वो तो कमाल है, देखिए, कितनी छोटी है लेकिन इनके काम बड़े धमाके वाले होते है तो जोती, बताइए कैसा लग रहा आपको मेरे बर्टे के दिल इतना ही नहीं विंद्या ने जूम से एक्स्क्लूसिवली बात करते हुए ये भी किया रिवील कि कैसे खुद की महनत पर उन्होंने बनाया है इंडिस्ट्री में अपनी पहचान जर्नी वह डिफिकल थी जब मैं बंबे आई थी क्योंकि वारनासी से हूँ मैं और एक छोटे से शहर से यहां तक का सफर इतना आसान नहीं होगा बत ओविस बहुत सारी चीजे ने देखी मैंने बहुत बार रोई लेकिन जब मैं पें में होती हूँ तो आपको बता है मैं क्या करती हूँ I smile, I always smile and I always say कि कोई ने हो जाएगा, ठीक हो जाएगा, सब ठीक हो जाएगा So I think I always have this positivity and that is very important